जंहाधाना चेटर में रविवार को और नियंतृत कार की चपेट में आने से तीन लोग गंभीर रूप से घायल हो गए साथ ही एक व्यक्ति की मौकी पर मौत हो गई आपको बता दे जंहाधाना चेटर के गहरा चौबाट टोला निवासी चार लोगों की कार की चपेट में आने से तीन लोगों को गंभीर चोटाई वहीं जीऊत यादव पुत्र सहदेव की मौके पर ही मौत हो गए मौके पर पहुँचे ग्रामीरों ने गाहलों को ततकाल जिला अस्पतार भिचबाया जहां गाहलों की स्थिती गंभीर देखते हुए डॉक्टरों ने मेडिकल कॉलेज के लिए रेफर कर दिया वहीं घटना से आक्रोशित ग्रामीरों ने गौरप पुर्देवरिया मार को जाम कर दिया सूचना पर पहुँचे थाना अध्यक्ष जंगा और सीओ चौरी चौरा ने ग्रामीरों को समझा बुजा कर जाम खुलवाया इस समन में गौरप न्यू समवादाता से बात करते हुए स्तानिय ग्रामीरों सीओ चौरी चौरा घायल के भाई और जिला अस्पताल में तैनात एमों डॉक्टर गनेश कुमार गौरव ने कहा बारिख समय खायल करें तो चाहद में अदलिसस्टा और कि अध्यूब आगड़ा तो बढनेश। चौरा अध्या तो प्रपर चौरा ने को ड्रिश कर दोटे हो अध्यूदार ने है एज सब्सक्रदीक ची होगा दो कोई चोट नहीं है जिए काँ पता पता देख कोई है खोलो इसको नहीं कोई चोट नहीं है बताए कहाँ चोट है गाहिरा चोट टोला यहां में लोग भाइश चरा रहे थो आप्रेड के नीचे बैठे थे मारूती वाला देवर्जा और से आया गोरक पुर जा रहा था आए लोग को मारा है कि यह का एक आगमी पुरंत मर गए है और लोग हास्पिटल गए है पुलिस आई है जाम हुआ है गारी रोकाओट हुआ है जनता इदम भाव खलाइल गया है जिसमें एक कार नेंते दुक्षिक कामनेत के एजर अफ्तार से ठक्कर मारदी इसमें एक तक किमत हुए है उसको उसकी बाड़ी को पी-म के लिए लिए गया है बाकी तैसिल्दा सद मारूती वाले मार देलस है रास्ते में बईठर लाना सब तीन अदमी। है चार लोग के विए परेही दो लोग उधर हैं जो एक लोग तो गई लह उहां चिर गर कर रहे हैं जोता एक लोग पता नहीं चला उसका पता है कहां काँग हुए बद्कि तीन लोग के गार्जान म कर रहे हैं अब दिखत कहां भेजाना है वो लोग गरीब आदमी है पैसा भी नहीं है यह अभी चरपांट से अक्सिडेंट आये थे सब लोग गंभीर थे सबी लोग को रेफर मैंने मेटकल कॉले हेड इंजूरी था मेटकल कॉलेज के लिए रेफर कर दिये लेकिन एक जंगा अधाना के है कहलास जादा उनको भी हेड इंजूरी है यह जाने से इंकार कर देते इनको सब इलाज करते हुए भरती कर दिया हूं और अभी एक और आया है उसको भी चेस्ट इंजूरी है परसली के हड़ी तुटी हुई है उसको इस समय इलाज कर रहा है उसको भी इलाज क करते हुए भर्ती कर दूंगा